नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अल्ट्रासाउंड को देखकर कैसे पता कर सकते हैं कि गर्भ में एक लड़की पल रही है या एक लड़का पल रहा है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखें। अगर आप हमारे YouTube channel पर नए आए हैं और आपने अभी तक मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले। तो आइए दोस्तों बताते हैं आपको अल्ट्रासाउंड को देखकर आप कैसे पता कर सकते हैं कि गर्भ में एक लड़का पल रहा है या एक लड़की। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल का उद्देश्य लड़का और लड़की में भेदभाव करना बिल्कुल नहीं है। लड़का हो या लड़की, दोनों ही हमारे चैनल के लिए समान हैं और दोनों ही अपने माता-पिता के लिए समान होती हैं, इसलिए लड़का और लड़की में भेदभाव बिल्कुल ना करें और दोनों को समानता प्रदान करें। दोस्तों जैसे ही महिला प्रेग्नेंट होती है उसकी सबसे पहले यह जानने की इच्छा होती है कि उसके गर्भ में बच्चा कौन पल रहा है, एक BABY BOY पल रहा है या एक बेबी गर्ल पल रही है। उसी जिज्ञासा को कम करने के लिए आज हम जो अल्ट्रासाउंड आप करवाते हो PREGNANCY में, उसके द्वारा उसमें जो लिखा होता है उसको ही हम आज बताने वाले हैं कि लड़का कैसे, लड़का होने के सिम्टम कहाँ होते हैं और लड़की होने के सिम्टम कहाँ होते हैं। दोस्तों पहला जो होता है वो होता है हम बच्चे की जो फ्लाइट हार्ट रेट होती है उसके द्वारा पता कर सकते हैं कि गर्भ में कौन सा लिंग पल रहा है, एक लड़का पल रहा है या एक लड़की पल रही है। दोस्तों जैसे ही आप अल्ट्रासाउंड करवाते हैं तो रियल अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आपको आती है नौवें महीने में। नौवें महीने के फर्स्ट वीक में ही आपको अल्ट्रासाउंड करवाना है और उसमें अगर आपके बच्चे की फ्लाइट हार्ट रेट 140 से नीचे अगर आपकी आती है तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आप एक बेबी को, BABY BOY को जन्म देने वाली हैं, यानी कि आपके घर एक लड़का आने वाला है। और वहीं अगर उस बच्चे की फ्लाइट हार्ट रेट 140 से ऊपर आपको उस अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में दिखाई दे रही है तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि आप एक बेबी गर्ल को कंसीव कर रही हैं। और दोस्तों वहीं हम पता कर सकते हैं उसमें रिपोर्ट में ही कि आपका प्लेसेंटा कौन सा है, एंटीरियर या फिर पोस्टीरियर।
यानी कि जब आप अल्ट्रासाउंड को देखती हैं तो उसमें आपको देखना है कि आपका प्लेसेंटा कौन सा आया है। अगर आपकी PREGNANCY में आपका जो प्लेसेंटा है वो पोस्टीरियर आया है तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। और वहीं आपका जो प्लेसेंटा है वो एंटीरियर आया है तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आप एक बेबी गर्ल को जन्म देने वाली हैं। और दोस्तों अगला होता है गुणसूत्र। गुणसूत्र होते हैं दोस्तों, उसमें वो भी लिखे होते हैं, जैसे कि अगर एक्स एक्स कहीं पर आपको लिखा दिखाई देता है अल्ट्रासाउंड में तो इसका मतलब होता है दोस्तों BABY BOY होना। और वहीं अगर आपको एक्स वाई गुणसूत्र बन रहा है तो यह एक घर में लड़की होने का लक्षण माना जाता है। तो दोस्तों इन तीन तरीकों से आप अल्ट्रासाउंड देखकर पता कर सकते हैं गर्भ में बच्चा कौन है, एक लड़का है या एक लड़की है। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए thanks for watching.